हेलो गाइस, मैं एहसान हुसैन, आप देख रहे हैं Medishan Medicos. आज मैं बात करने जा रहा हूँ malaria के बारे में। malaria क्या होता है, यह कितने प्रकार का होता है, इसके क्या कारण होते हैं, इसके क्या लक्षण होते हैं और इसका क्या इलाज करना चाहिए, ये सब मैं बताऊंगा अपने इस वीडियो में। तो मेरे वीडियो को लास्ट तक देखें। तो सबसे पहले बात करते हैं malaria होता क्या है। malaria इन्फेक्टेड मॉस्किटो के काटने से प्लाज्मोडियम पैरासाइट के कारण फैलने वाली डिजीज़ है, यानी कि malaria प्लाज्मोडियम पैरासाइट की वजह से होता है जो मादा एनाफिलिस मच्छर के काटने से फैलता है। malaria दो प्रकार का होता है, पहला प्लाज्मोडियम वाइवेक्स और दूसरा फैल्सिपेरम malaria. तो बात करते हैं इसके कॉजेज़ के बारे में, क्या कारण होते हैं जिसकी वजह से लोगों में malaria फैलता है। जैसा कि मैंने बताया दोस्तों, malaria प्लाज्मोडियम पैरासाइट की वजह से होता है जो फीमेल एनाफिलिस मॉस्किटो के काटने से फैलता है। तो बात करते हैं malaria के सिम्टम्स के बारे में, इसके क्या लक्षण होते हैं। दोस्तों, इसका जो मेन लक्षण होता है वो होता है ठंड लग के बुखार आना। पेशेंट को एक एक दिन छोड़कर बुखार आता है, यानी कि अल्टरनेट डे पे फीवर आता है जो कि ठंड लगकर आता है। इसके और भी लक्षण हो सकते हैं, जैसे कि कॉमन कोल्ड, सर्दी और जुकाम का हो जाना, कफ, खांसी का आना, बर्निंग मिक्चुरेशन यानी कि पेशाब में जलन होना। और भी लक्षण हो सकते हैं जैसे कि पेशेंट को भूख ना लगना, चक्कर आना, नोजिया एंड वोमिटिंग लगना, वीकनेस रहना, खाने की इच्छा ना होना, इनडाइजेशन हो जाना, कभी-कभी पेशेंट को लूज मोशंस भी हो सकते हैं। इसके अलावा और भी लक्षण हो सकते हैं। तो बात करते हैं malaria के ट्रीटमेंट के बारे में, इसका क्या इलाज करना चाहिए। जैसा कि मैंने बताया दोस्तों, malaria दो तरह का होता है। इलाज करने से पहले आपको ये इन्वेस्टिगेट कर लेना चाहिए कि malaria किस प्रकार का है। अगर आपको malaria के सिम्टम्स हैं तब आपको तुरंत डॉक्टर के पास जाना चाहिए। डॉक्टर कुछ टेस्ट लिखते हैं इन्वेस्टिगेट करने के लिए कि आपको कौन सा malaria हुआ है। investigation के बाद ही malaria का ट्रीटमेंट स्टार्ट किया जाता है। अगर investigation में पता चलता है कि पेशेंट को प्लाज्मोडियम वाइवेक्स malaria हुआ है तब टैबलेट lariago ds दी जाती है। इसमें क्लोरोक्विन फास्फेट 500 mg होता है। इसकी जो फर्स्ट दो गोलियां होती हैं 1000 mg की पहले दिन दी जाती हैं। फिर फर्स्ट डोज के 6 घंटे बाद एक और गोली देते हैं, यानी कि 500 mg की गोली देते हैं। और फिर फर्स्ट डोज के 24 घंटे बाद चौथी गोली देते हैं। फिर उसके तीसरे दिन पांचवी गोली देते हैं। इस तरह से पेशेंट को टैबलेट lariago ds दी जाती है।
और इसके साथ ही टैबलेट मालिरिड डीएस दी जाती है। इसमें प्रीमाक्विन 15 एमजी होता है। ये एक गोली रोज़ाना 10 से 15 दिन तक दी जानी चाहिए। दोस्तों, ध्यान रखने वाली बात यह है, जितनी भी एंटी मलेरियल टेबलेट्स होती हैं उनको दूध के साथ ही दिया जाना चाहिए। अगर आप दूध के साथ नहीं देते हैं तो पेशेंट को वोमिटिंग हो सकती है। अगर किसी पेशेंट को फैल्सिपेरम malaria है तब उसको टैबलेट ल्यूमरेक्स 80 देते हैं। इसमें आर्टीमेथर 80 एम जी होता है और ल्यूमेफैंट्राइन 480 एम जी होता है। इस गोली को दूध के साथ पहली खुराक देनी चाहिए और इसके आठ घंटे बाद दूसरी खुराक देनी चाहिए। बची हुई चार गोलियां सुबह शाम 12 घंटे पर देनी चाहिए। अगले दो दिन तक ये गोलियां दी जा सकती हैं। इतना ट्रीटमेंट देने के बाद उसके दूसरे दिन टैबलेट मालेरिड डीएस का सिंगल डोज देना चाहिए, या फिर इसके अलावा आप टैबलेट ल्यूमरेक्स 80 की जगह टैबलेट फैल्सियार्ट किट दिया जा सकता है। इसमें छः टैबलेट आर्टीसुनेट 50 एम जी की होती हैं, जो कि पायरीमिथामाइन 25 एम जी और सल्फाडॉक्साइन 500 एम जी कंबाइंड साल्ट की बनी होती है, जिन्हें रोज़ाना एक टैबलेट सुबह दी जानी चाहिए। ये टैबलेट्स देने से पहले आपको कुछ सावधानियां भी रखनी चाहिए। अगर पेशेंट बच्चा है या फिर कोई प्रेग्नेंट लेडी है या फिर पेशेंट को हीमोलाइसिस है तो उसको प्रीमाक्विन फास्फेट दवा का उपयोग नहीं करना चाहिए। इसके साथ ही सिम्प्टोमेटिक ट्रीटमेंट भी पेशेंट को देना चाहिए, जैसे कि अगर पेशेंट को बुखार है तो डोलो साढ़े छः सौ एम जी, इसमें पैरासीटामोल साढ़े छः सौ एम जी होता है, आप हर छः घंटे पर दे सकते हैं या फिर ज़रूरत पड़ने पर पेशेंट को दी जानी चाहिए। अगर पेशेंट को नोजिया एंड वोमिटिंग है तब उसको टैबलेट रेंटेक डी दी जानी चाहिए, इसमें रिनिटिडिन और डोमपेरिडोन होता है, या फिर आप टैबलेट रेगलान दे सकते हैं, इसमें मीटोक्लोप्रामाइड होता है, इसको आप सुबह शाम दे सकते हैं। पेशेंट की वीकनेस दूर करने के लिए आप मल्टीविटामिन या फिर बी कॉम्प्लेक्स की सिरप या कैप्सूल दे सकते हैं। अगर पेशेंट को डिहाइड्रेशन हो गया है, पानी की कमी हो गई है, तो पेशेंट को ज़्यादा से ज़्यादा फ्लूइड्स देने चाहिए। इसके अलावा अगर पेशेंट को कोई प्रॉब्लम है तो उसको डॉक्टर से संपर्क करना चाहिए और डॉक्टर को अपनी प्रॉब्लम बतानी चाहिए। तो दोस्तों, आपको समझ में आया होगा malaria क्या होता है, ये कितने प्रकार का होता है, इसके क्या कारण होते हैं, इसके क्या लक्षण होते हैं और इसका क्या इलाज होता है। I hope दोस्तों आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। तो मेरे वीडियो को लाइक करें, अगर मेरे चैनल पर नए हैं तो इसे सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को भी प्रेस करें, जिससे कि ऐसे वीडियोस आपको हमेशा मिलते रहें।